नमस्कारम प्रियेजनों आप देखने भी एच्व पार्ट साला आप स्विकाब बहुत स्वागए थे भी एच्व पार्ट साला पे कंटिनिवस आपको ऑफिसियल कटाफ वीडियो मिल रहा होगा जिसमें हम लोगों ने फॉर्स टाउंड बी एललवी कटाफ आपको दिया था अभी हम लोग आपको second round कटाफ का वीडियो दे रहे हैं और actually पहले तो वीडियो बनाने का मन नहीं था क्योंकि मुझे लगा कि already सबको पता चल चुका होगा allotment जो है वो almost complete हो चुका था और मैंने एक वीडियो में mention भी किया था कि देखो सास्त्री और बी एललवी जो है उ इंस्टा पर देखा टेलेग्राम पर देखा तो लगा कि बता देना चाहिए एक बार उनको जिससे कि वो लोग at least aware तो हो जाए कि हाँ उनका second round कटाफ जो है वो गया कितना है ठीक है तो वीडियो सुरू करने से पहले आपके लिए एक नया इनिसेट्व है बहुत अच्छा हो गए या आगे क्या करें क्या ना करें इन सब चीजों को लेके डाउट है तो ऐसे में सजेशन चाहिए और बहुत बड़ी भीड है हर किसी को सजेस्ट करना पॉसिबल नहीं था फिर मुझे लगा कि moral basis पर इसको स्टार्ट करते हैं अच्छा एटलिस्ट टूट बच्चो बस ऐसे ही लगेंगे करने मैं चाहता हूं कि कम से कम सीरियस बाते करनी हैं तो जैनून बच्चे मिले हमें तो प्लीज आप लोग अगर इंट्रस्टेड हैं तो आप लोग कॉमेंट मैसेज करना इस दंबर पर वाटसब करना अगर आपको लगता है कि मुझे एक सजेशन की जरूरत है आप एक बार पेमेंट करके इसमें कम से कम पांस से छे वन मन तक आपना डाउट क्लियर कर सकते हो ठीक है आपको एक सेपरेट डंबर दिया जाएगा उस पर आपको कॉल करना रहेगा और बाकी डीटेलिंग आपको समझाया जाएगा ठीक है और आप लोग इस प बच्छों को आगे अले आने के लिए है इसलिए रखा गया है अब हम लोग बात करते हैं ऑफिस्यल कटाफ का जो की यह 26 तारीका लिस्ट आया हुआ है आप समझ सकते हो कि टूडेज हो चुका है तो आल्मोस सीटे जो है वो कम्प्लीट है कुछ बच्चे बोल रहे थे कि स सीट इसमें आता है कि नहीं तो पेट सीट भी अलमी मवलेबल नहीं है फिर आप लोग पुछते हो कि सर हमारा प्रिफ्रेंस तो पेट पर फिलफ हुआ था तो वह एक कॉमन प्लेटफॉर्म था जब सबका फिलफ हो रहा था तो आपका भी फिलफ कराया गया था देखो यह आपर जो जन्रल का गया है वह 528 ओबीसी का गया है 487 यानि जन्रल 528 ओबीसी 487 सी का 417 स्ट का 335 335 स्ट का गया है EWS 513 ठीके यानि एकोनामिकली विकर सेक्षन जो है जो जन्रल में आते हैं और उन्होंने EWS सर्टिपिकेट लगा रखा है तो 513 पैडिशन ले सकते हैं इन प्लीज आप लोग डिमरोलाइज नहीं होना है ठीके हमेशा हमारे पास रास्ते रहते हैं और हमें अपने आसफालताओं से सीखना चाहिए तो अब अपने आगे आने वाले स्वाडिम भविस के लिए कुछ अच्छा सोचो बाकि आप बीच्व पार्ट साला से जो हेल्प लेना चाहते हूं आपको यहां से मिल जाएगा तो हम लोग आपके साथ हैं मुस्कुराते रहें बीच्व पार्ट साला देखते रहें और मिलते हैं नेक्स वीडियों प्लेवरीवन डू लाइक एंड़ों से सब्सक्राइब इस चैनल